हलो फ्रेंड स्वागत करता हूँ आपके अपने न्यूज चैनल और न्यूज नेशन में दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सकाइब करें और नोटिफेकेशन बेल को जरूर दबाएं ताकि जब मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप पर उसका नोटिफेकेशन पोच जाए और आप उस वीडियो को देख सकी हैं तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं जैसा कि आपने धमलेंड को देखा होगा कि रूस बर्फ में दबा मिला भेड़े का 40,000 साल पुरहन सिर बालों के साथ 30 सही सलामत मिले साइबेरिया के यावकूतिया छेतर में मिला भेड़े का कटा हुआ सिर सिर करीब 16 इंच लंबा है मौजूद भेड़े के सिर का करीब 2 गुना है मौस्को वैग्यानिकों ने साइबेरिया की परफीली पाड़ियों में सेहम यूक के एक भेड़े का सिर खोजा है भेड़े का सिर आर्केटिकल सर्किल में 2018 में वैग्यानिक फावेल एफीमों ने खोजा धड़ आसपांस कहीं नहीं मिला इस्ते माना जा रहा है कि भेड़े पर किसी दूसरे जानवन नहीं हमला किया था क्योंकि रूस में पहली बार मानव जाती 22,000 साल पहले आई थी रूसी वैग्यानिक डॉक्टर अलबर्ट प्रोटोपव ने बताया कि सिर में मुझूद जातर कोसिकाएं बिल्कुल नहीं जैसी ही है उन्होंने कहा कि भेड़े के सिर की तुलनात मगरे सच आप आधोनी के भेड़े के साथ ही की जाएगी इससे साफ होगा कि बीटे हजारे सालों के प्रदलते हालात में जानवरों का विकास कहते हुआ हिम उसके जानकरी जुटाने में काम आएगा सिर रूस की वैबसाइट साइबरियन टाइम्स की मताविक वैग्यानी के भेड़ियों के डियन ने की जाज भी करेंगे इससे उन्हें उस दोर की सिर की जानकरी मिलने में आसानी होगी जे-के-ई यूनिवर्स्टी स्कूल अफ मेडिकर इन टोक्यो की प्रोफेसर नाओ की सुजूटी के मताविक भेड़े के सिर्की सती स्केन में उसके अंद्रूरी अंग और दिमाग सही सहालत में पाए गई है ऐसी ही रोचा को और इंट्रेस्टिंग यूज के लिए आप हमारे चैनल को सब्स्पाइब कर देखे हैं आपका अपना चैनल और यूजनेस तर जो की बिल्कुल प्री है